अथर्ववेद के तीसरे कांड का 10वां सूक्त प्रारंभ होता है। मंत्र संख्या 1, ऋषि अथर्वा, देवता अष्टका, छंद अनुष्टुप। ओम प्रथमा हव्यस्वास सा धेनुरब वद्यमे सानः पयस्वती दुदामुत्तरा मुत्तराम समाम। 8 प्रहर का यह दिन उषा से प्रारंभ होता है। यही प्रथम और मुख्य प्रहर होता है जो उषा काल से प्रारंभ होता है। यह हमारे लिए धेनु के समान हो और हमारे भीतर ज्ञान रूपी दूध का वर्धन करने वाला हो, उत्तरोत्तर हमें पूर्ण बनाने वाला हो। हमारा कर्तव्य स्वाध्याय हो। निरंतर वेद पाठ और ज्ञान वचनों का हम स्वाध्याय करते रहें। मंत्र संख्या 2, याम देवाः प्रतिनंदन्ति रात्रिं धेनुं पायतीम संवत्सरस्य या पत्नी सानो अस्तु सुमंगली। रात्रि धेनु है, यह हमारी शक्तियों का फिर से वर्धन करती है। यह संवत्सर की पत्नी है, हमारे निवास को प्रतिदिन उत्तम बनाती हुई हमारे जीवन के वर्षों को सचमुच संवत्सर बनाती है। मंत्र संख्या 3, संवत्सरस्य प्रतिमां याम त्वा रात्र्युपा स्महे सान आयुष्मतीं प्रजां रायस्पोषेण संसृज। रात्रि संवत्सर की प्रतिमा है, प्रतिदिन शक्तियों को नवीन सा करती हुई यह हमारे जीवन के वर्षों को संवत्सर बनाती है। इस रात्रि का शयन में ठीक से प्रयोग करती हुई हमारी संतानें दीर्घजीवी और धन के पोषण वाली हों। मंत्र संख्या 4, इयमेव साया प्रथमा व्योच्छदा स्ववित्त रासु चरति प्रविष्टा महांतवस्याम महिमानो अंतर वधूर्जिगाय नव गज्जन नित्री।
उषा काल अंधकार को दूर करती हुई आती है और दिन के अगले भाग में गति करती है। यह हमें विजयी बनाती है। समय अत्यंत महत्वपूर्ण है। यह समय हमारे जीवन को महिमावंत करता है। इस समय में सोए रहना बड़ी भारी मूर्खता है, बहुत बड़ी हानि है। मंत्र संख्या 5। वानस्पत्या ग्रावाणो घोषम कृत हविष्करणवंतम परिवत्सरीणम एकाष्टके सुप्रजसः सुवीरावयं स्याम पतयो रयिणाम। वर्ष भर प्रतिदिन स्तुति और यज्ञ करते हुए हम उत्तम संतान वाले बने, वीर और धन के स्वामी हों। मंत्र संख्या 6। इडायास्पदम ग्रतवत्सर प्रसम जातवेदः प्रतिहव्य ग्रभाय ये ग्राम्या पशवो विश्वरूपास्तेषां सप्तानां मयि रंतिरस्तु। हम स्वाध्याय को और यज्ञ को अपनाएं, हम सभी प्राणियों के प्रियजन बने। मंत्र संख्या 7। आमा पुष्टे च पोषे च रात्रि देवानां सुमतौ स्याम पूर्णादर्वे परापत सुपूर्णा पुनरापत सर्वाण्यज्ञान तस भुंजतीश मूर्जम न आभर। हम रात्रि में पूरी निद्रा लेकर स्वस्थ बने, धन को प्राप्त करके सदा यज्ञशील बने, उत्तम अन्न के रस का पान करें और उत्तम कर्म करते हुए अपने जीवन को व्यतीत करें। मंत्र संख्या 8। आयम गणत संवत्सरः पतिरेकाष्टके तव सान आयुष्मतीं प्रजां रायस्पोषेण संसृज। वर्ष के प्रारंभिक दिन हम उषा जागरण का व्रत लें तथा निश्चय करें कि अपने जीवन को उत्तम बनाकर हम अपनी संतानों को दीर्घजीवी और संपन्न बनाने के लिए यत्नशील रहेंगे। मंत्र संख्या 9। ऋतुन्यज ऋतुपतिना तर्वानुत हायनान समः संवत्सरान मांसान भूतस्य पतये यजे। सब घरों में यज्ञ होने पर ऋतु और काल के समय होने वाले कष्ट दूर होते हैं। इन यज्ञों से ही उस परम ब्रह्म परमात्मा की उपासना और आराधना भी होती है।
मंत्र संख्या 10। ऋतुभ्यष्ट वार्तवेभ्यो मादभ्यः संवत्सरेभ्यः धात्रे विधात्रे समृद्धे भूतस्य पतये यजे। यज्ञों के द्वारा ऋतुओं की अनुकूलता होती है और परमेश्वर की आराधना होती है। मंत्र संख्या 11। इडया जुहतो वयम देवान घृतवता यजे ग्रहान लभ्यतो वयम सम विषेमोष गोमतः। वेदवाणी का उच्चारण करते हुए हम अग्नि में घृत की आहुतियां दें। इससे जहां अग्नि वायु आदि देवों की अनुकूलता होगी, वहां हमारे घर सब इष्ट वस्तुओं और गौओं से परिपूर्ण होंगे। मंत्र संख्या 12। एकाष्टका तपसा तप्यमाना जजान गर्भम महिमानमिंद्रम तेन देवा व्यशहंत शत्रून् हता दस्यूनाम वच्च ची पतिः। हम उषा काल में प्रबुद्ध होकर स्वाध्याय रूप तप से दीप्त जीवन वाले बने। परम ब्रह्म परमेश्वर के प्रकाश को देखें, प्रभु के द्वारा सब आसुरी भावों का विनाश करने वाले बने। मंत्र संख्या 13। इंद्रपुत्रे सोमपुत्रे दुहितासि प्रजापते कामानिस्माकं पूरय प्रति ग्रहण ही नोहविह। यह उषा काल हमें उस परमेश्वर के प्रकाश को दिखाता है, हमारी कामनाओं को पूरा करता है। हम सदा इस प्रातःकाल में प्रबुद्ध होकर यज्ञ आदि करें, परम ब्रह्म की उपासना और आराधना करते रहें। अथर्ववेद के तीसरे कांड का 10वां सूक्त समाप्त होता है। ओम शांति शांति शांति। एक तू सच्चा तेरा नाम सच्चा।